नमस्कार, आपका the r kitchen में स्वागत है। आज हम बेसन का लड्डू बनाने जा रहे हैं, जो आप हर त्यौहार में बना सकते हैं। यह बनाने में बहुत ही आसान है, झटपट बन जाता है। देखिए इसके लिए आपको क्या-क्या सामग्री चाहिए। हमने जिससे चीनी लिए है वही कटोरी से अढ़ाई कटोरी बेसन लिए हैं। बेसन हल्का दरदरा होना चाहिए, ज़्यादा अच्छा लड्डू बनेगा। देखिए अढ़ाई कटोरी बेसन है, देखिए हल्का सा दरदरा है। अगर आपके पास दरदरा बेसन नहीं है तो उसमें दो चम्मच बारीक सूजी ले लीजिए, एक कटोरी घी, चार इलायची, एक कटोरी पिसा हुआ चीनी। इसे बनाने के लिए फुल आंच पर कढ़ाई को गरम कर लीजिए। जब कढ़ाई गरम हो जाए तो आंच को मीडियम कर लीजिए। पूरा लड्डू मीडियम आंच पर ही बनेगा। इसमें तीन चौथाई घी डालिए, जो कटोरी में हमने लिए थे। घी जब गरम हो जाए तो इसमें बेसन डालना है। हमने देसी घी में बनाया है, आप रिफाइन से या डालडा से भी बना सकते हैं। कि घी गरम हो गया है, अब इसमें बेसन डालकर मीडियम आंच पर धीरे-धीरे भूनना है। इसे अच्छी तरह से मिलाइए ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहे। इसे हल्का हल्का चलाते हुए सारे गुठलियाँ को तोड़ लेना है। मीडियम आंच पर ही इसे भूनना है। बीस से पच्चीस मिनट इसे भुनाने में लगेगा बेसन को। बेसन जब भून जाएगा तो अपने आप ही रंग चेंज हो जाएगा इसका और हल्का हल्का घी भी छोड़ने लगेगा। देखिए इसी तरह से चलाते हुए इसे भून लेना है मीडियम आंच में। कभी आंच अगर आपको ज़्यादा लगे तो आंच को एकदम कम भी कर लीजिए, फिर उसको थोड़ा देरी बाद मीडियम कर लीजिए। इसे चलाते ही रहना है, इसको छोड़ना नहीं है। इसको छोड़ दीजिएगा तो नीचे पकड़ लेगा।
देखिए धीरे धीरे बेसन का कलर चेंज हो रहा है। जब ये अच्छा से भून जाएगा तो इसमें घी छोड़ देगा। यह बनाने में बहुत ही आसान है और घर का बना हुआ चीज़ हेल्दी और टेस्टी भी होता है। इसके आगे आपको हम गुलाब जामुन, रसगुल्ला, कलाकंद ये सब का भी रेसिपी डालेंगे। देखिए अब धीरे धीरे बेसन का कलर चेंज होने लग गया है। जितना भी टाइम आपको लगेगा बेसन भूनने में ही लगेगा। बेसन भूनने के बाद में इसमें टाइम नहीं लगता है laddu बनाने में। देखिए अब कलर एकदम ही चेंज होते जा रहा है धीरे धीरे। इसे अच्छी तरह से चलाना है, रुकना नहीं है। देखिए अब धीरे धीरे देखिए घी इसमें छोड़ने लग गया है। अब बेसन भून कर तैयार हो रहा है। बेसन भूनने का स्मेल आपको आएगा कि भून गया है, लेकिन वह भूनता नहीं है। जब घी छोड़ने लगे तब समझिए कि बेसन भून गया और कलर भी एकदम चेंज हो जाएगा। बेसन जब भून जाएगा तो बेसन अगर अच्छी तरह से भुना हुआ नहीं होगा तो laddu अच्छा नहीं बनेगा, खाने में टेस्ट नहीं लगेगा। देखिए अब बेसन अब भून गया, देखिए हल्का हल्का घी छोड़ दिया है। अब इसमें चीनी डालेंगे थोड़ा देरी में, थोड़ा और भूनना है। बेसन अब भून जाएगा तो अपने आप ही वो गीला हो जाएगा बेसन। अब इसमें पिसा हुआ चीनी एक कटोरी डाल देना है और इलायची पाउडर, चार इलायची जो हमने लिए थे उसे कूट लेना है, कूट कर डाल दीजिए। ऐसे अच्छी तरह से आप मिला लीजिए, गैस बंद कर जी, कर दीजिए। गैस बंद करके भी मिला सकते हैं चीनी, नहीं तो हल्का आंच पर भी मिला सकते हैं। ऐसे बंद ही कर दीजिए गैस। अच्छी तरीक़ा से चीनी को मिला लेना है। देखिए ये बेसन भून कर तैयार हो गया, चीनी भी मिक्स हो गया है। अब इसे ठंडा होने देना है।
चीनी डालकर गैस पर पकाना नहीं है, गैस बंद करके उसे अच्छी तरीक़ा से मिला लेना है। अगर गैस चालू रखिएगा तो चीनी पिघल कर गीला हो जाएगा एकदम। देखिए यह भून कर से मिक्स हो गया है बढ़िया से, इलायची और चीनी से मिक्स हो गया। इसे ठंडा कर लीजिए, गरम गरम आप नहीं laddu बना सकते हैं। इसे अच्छा से ठंडा करके फिर आराम से इसे laddu बनाइए। इसके ऊपर काजू किशमिश आपके पास जो है वो लगाइए। आप हर त्यौहार में इसे बना सकते हैं। खाने में बहुत ही घी में अगर बनाइएगा तो ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। आप डालडा में, तेल में, किसी में भी, रिफाइन में भी बना सकते हैं। ये देखिए बनकर अब laddu तैयार हो जाएगा। हम बूंदी का भी laddu डालेंगे वीडियो में आगे, वो भी बनाना बहुत ही आसान है। देखिए अब बनकर तैयार हो गया है अब laddu. आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा जैसे बनाना चाहते हैं उस तरह से बना लीजिए। देखिए इस laddu बनकर तैयार हो गया है। जितना अढ़ाई कटोरी बेसन का एक कटोरी चीनी से इतना laddu बनकर तैयार हुआ है। देखिए इसे हम तोड़कर आपको दिखला रहे हैं। जितना दानेदार बेसन आपका रहेगा उतना अच्छा laddu बनेगा आपका। आपको अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.